दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे प्रोन्नति और स्थानांतरण में क्या अंतर है, प्रोन्नति किसे कहते हैं और स्थानांतरण क्या होता है। प्रोन्नति और स्थानांतरण दोनों के उपरांत आपको मूल विद्यालय के अतिरिक्त अन्य विद्यालय सौंपा जाता है, लेकिन दोनों में अंतर है। खास तौर से इस वीडियो में हम जानेंगे कि स्थानांतरण का लाभ ले चुके शिक्षकों को क्या प्रोन्नति का लाभ मिलता है। अगर आप शिक्षक हैं तो यह वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आपकी भी आकांक्षा होगी कि भविष्य में आपको प्रोन्नति का लाभ मिले। प्रोन्नति का लाभ लेने के लिए आपको कुछ बातों का ज्ञान होना आवश्यक है, जिसकी चर्चा हम इस वीडियो में करेंगे। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों प्रोन्नति को प्रमोशन कहते हैं। शिक्षकों की प्रोन्नति लोअर ग्रेड से अपर ग्रेड में होती है। बेसिक ग्रेड के शिक्षक को प्रोन्नति का लाभ देकर स्नातक ग्रेड में पदस्थापित किया जाता है। प्रोन्नति के उपरांत आपके वेतन भत्ते में भी बढ़ोतरी होती है, आपके ग्रेड पे बढ़ा दिए जाते हैं। आपको वे सभी सुविधाएं दी जाती है जो अपर ग्रेड के शिक्षकों को मिलती है। प्रोन्नति से संबंधित अन्य जानकारी के लिए आप हमारे इस वीडियो को देखें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब हम बात करते हैं स्थानांतरण के बारे में। स्थानांतरण का लाभ वे शिक्षक ले सकते हैं जो अपनी वर्तमान सेवा से संतुष्ट नहीं हैं, उनको स्थानांतरण का लाभ मिलेगा। वे अपने घर के दूर विद्यालय से स्थानांतरण पाकर अपने गृह जिला में आ सकते हैं। शिक्षकों के स्थानांतरण भी दो प्रकार के होते हैं, पारस्परिक और ऐच्छिक स्थानांतरण। पारस्परिक स्थानांतरण में किसी अन्य शिक्षकों के साथ आपका परस्पर स्थानांतरण होगा, आपका विद्यालय उनको सौंपा जाएगा, आप उनके विद्यालय में चले जाएंगे। ऐच्छिक स्थानांतरण में आप अपनी कोटि में कहीं भी जा सकते हैं। याद रहे, स्थानांतरण हो चाहे प्रोन्नति, आपको अपने ही कोटि में रहना है। अगर आप अनारक्षित श्रेणी से आते हैं तो आपको अनारक्षित श्रेणी में ही पदस्थापन किया जाएगा। प्रोन्नति की तरह स्थानांतरण के भी मापदंड है। स्थानांतरण के लाभ शिक्षकों को अपनी समस्त सेवा काल में अधिकतम दो बार ही दिया जाता है, जिसका वर्णन बिहार राज्यीकृत प्रारंभिक विद्यालय शिक्षक स्थानांतरण अनुशासनिक कार्रवाई एवं प्रोन्नति नियमावली दो हज़ार अठारह में किया गया है। नियमावली की कंडिका फाइव में यह नियम अंकित है। इसके बाद भी शर्त है कि दोनों स्थानांतरण यानी प्रथम एवं द्वितीय स्थानांतरण के मध्य कम से कम चार वर्षों का अंतराल होना आवश्यक है। अब हम आते हैं सबसे मेन मुद्दे पर, जिसकी चर्चा हम इस वीडियो में कर रहे हैं। सवाल यह उठता है कि क्या स्थानांतरण का लाभ ले चुके शिक्षकों को प्रोन्नति का लाभ दिया जाएगा? क्या प्रोन्नति एक प्रकार का स्थानांतरण है? वास्तविकता में जिला शिक्षा पदाधिकारी सारण द्वारा शिक्षा विभाग से यह सवाल पूछा गया है, जिसके उत्तर हम आपको पढ़कर सुना रहे हैं। शिक्षा विभाग ने स्पष्ट कहा है कि शिक्षकों की प्रोन्नति के फलस्वरूप किए गए पदस्थापन को स्थानांतरण नहीं माना जाएगा। प्रोन्नति अलग है, स्थानांतरण अलग है। अगर आप अपनी सेवा अवधि में दो बार स्थानांतरण का लाभ ले चुके हैं फिर भी आपको प्रोन्नति का लाभ दिया जाएगा। और प्रोन्नति का लाभ ले चुके शिक्षक भी अगर स्थानांतरण चाहते हैं तो स्थानांतरण का लाभ ले सकते हैं। प्रोन्नति के लिए बारह वर्षों की संतोषजनक सेवा अनिवार्य है और स्थानांतरण सेवा अवधि में अधिकतम दो बार मिलता है। तो दोस्तों, एक शिक्षक के रूप में यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। इसी तरह की ज्ञानवर्धक जानकारी के लिए शिक्षक और शिक्षा से संबंधित सभी महत्वपूर्ण अपडेट के लिए हमारे YouTube channel teacher Rahmat को जरूर सब्सक्राइब करें। आप हमारी website W W W dot teacher Rahmat dot com को भी विजिट करें। यहाँ डिपार्टमेंटल लेटर आदि गतिविधियां प्राप्त कर सकते हैं।